हैं आज की वीडियो में हम बहुत ही कुब सौरत एक्वैतिक टिरेरियम बनाएंगे मतलब इस टिरेरियम को बनाने के लिए हम एक्वैटिक प्लांट्स का यूज सबस्करेंगे और इसमें हम पानी डालेंगे अगर आप चाहें तो इसमें फिश भी डाल सकते हैं तो चली देखते हैं क्यासे बनाना है को अगर से बनाने के लिए चाहिए हमें एक फिश बोल यह थोड़ा साइस है चुकि बड़े plants का यूज़ करूँगी इसमें आप plants के cording size चूज़ कर सकते हैं अब इसमें मैं garden soil डालूँगी आप चाहें तो इसमें चिकनी मिटी भी डाल सकते हैं चिकनी मिटी डालने का अलग फायदा है क्योंकि इसमें हम aquatic plant grow कर रहे हैं दूसरी बात चिकनी मिटी अच्छी तरीकी से settle हो जाती है चिकनी मिटी डालने के पहले उसको अच्छी तरीकी से crush कर ले powder के form में बना लें टुकडो में न डालें अब हम मिट्टी को थोड़ा सा वेट कर लेंगे थोड़ा सा पानी डाल करके बहुत जादा इसे गीला नहीं करना है फिर हम इसमें पौधा लगाएंगे तो अब मैं इसमें पैनी वर्ट प्लांट डाल रहे हूँ बहुत एक उपसुरत प्लांट है इसको आप पानी में भी ग्रो कर सकते हैं और नॉर्मल प्लांट की तरह पौट में भी ग्रो कर सकते हैं बस इस प्लांट को मौश्टर थोड़ा जादा पसंद होता है बहुत अब मैं इसमें वाइट कलर की एक्वेरियम सेंड डालोंगी इसके हमें थोड़ी सी मोटी लेयर लगानी है वीडियो में यूज़ड हुए सारे फ्रोड़क्स के मैं लिंक डाल दोंगी आप आसानी से खरीच सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि नीचे मित्टी की एक लेयर है और उपर सैंड की एक मोटी लेयर है और पौधे की जड़ें मित्टी के अंदर ही हैं तो अब हम पौधे के पास में बीच में एक पत्थर रखेंगे और उसी पत्थर के उपर हमें पानी डालना है जिससे धीरे धीरे वो पानी नीचे गिरते हुए हमारे पॉट में भर जाए ध्यान रहे कि पानी हमें डारेक्ट सैंड पे नहीं डालना है वरना नीचे से सैंड के ओपर फैल जाएगी और वो नीट लुक में ही आएगा पानी गंदा दिखने लगेगा तो इस तरीके से पानी डालने पर आप देख सकते हैं मिट्टी की लेर नीचे है उसके ओपर सैंड की लेर है और पानी उपर कितना क्लेन दिख रहा है तो अब मैं इसमें एक पर लिटेस का पौधा डालने वाली हूं यह दोनों ही पौधे बहुत ही इसली ग्रो होते हैं बहुत इजी होता है इनको मेंटेन करना आप चाहें तो कोई और फ्लोटिंग प्लांट डाल सकते हैं और बस इसको फाइनल टच देने के लिए कुछ शेल्स और कॉंचर्ज और मिनियेचर से इसको डेकुरेट करूंगी तो यह लगबग तयार हो चुका है आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं काफी खुबसूरत दिख रहा है इस तरीके से इसका पानी चेंज करने में भी बहुत आसानी होगी लेकिन मैं इसमें कुछ river stones डालूँगी कुछ pebbles डालूँगी जो कि बिल्कुल optional है आप चाहें तो ऐसे stones डालें आप नहीं चाहतें तो रहने दें आप बस इतना ही रखें ये भी उतना ही खुबसूरत देखने में लग रहा है तो हमारा ये बहुत खुबसूरत और बहुत ही आसान aquatic terrarium बिल्कुल रेडी है इसको आप partial shade में भी रख सकते हैं फुल सल लाइट वाली जगे पे भी रख सकते हैं बहुत ही easy to maintain है अगर आप चाहें तो इसमें fish भी डाल सकते हैं वीडियो में यूजवे सारे products का link मैंने description box में share कर दिया है कैसा लगा आपको आज का वीडियो मुझे comment करके ज़रूर बताए फिर मिलती हूँ एक और interesting वीडियो के साथ जल्दी बाबाई